Hello everyone, welcome back to my channel Life Of Rashmmi. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो ये देखिए दोपहर का टाइम है, बीच में ये नवरात्र के पहले का, चूँकि मेरी वीडियो शायद पंद्रह दिन बाद जा रही है, तो बीच में मैं ये बहुत दिन, कई दिन की वीडियो है, तो नवरात्र के पहले की है। बारिश उस समय कंटिन्यू बहुत तेज़ हो रही थी दो तीन दिन तक, तो वही है, मैं टमाटर की चटनी बना रही हूँ और बनेंगे आलू के पकौड़े, आलू के भजिए बोलते हैं। और ये आटा सान के रखी हूँ, थोड़ा सा गूँथ के रख ली हूँ, चूँकि इनको टमाटर की चटनी, आलू के भजिए और उसके साथ रोटी वो पसंद है। तो ये देखिए आलू भी मैं उसको कद्दू ने चिप्स बना के उसको रख ली हूँ, चूँकि आलू के मैं पकौड़े ऐसे बनाती हूँ, कट करके नहीं बनाती हूँ। तो ये देखिए ये भी तैयार करके रख ली हूँ आलू, और ये बेसन थोड़े से, बेसन भी अच्छे से फेंट के मैं रख ली हूँ, ताकि फूल जाएगा ना तो बहुत अच्छे क्रिस्पी और अच्छे पकौड़े बनेंगे। और ये दो मिर्ची है, इसको भी धो के अच्छे से रख ली हूँ, इसकी भी मतलब बेसन लपेट के बेसन में डाल के उसको भी फ्राई कर दूँगी। और ये देखिए चटनी हो रही है। और ये देखिए कुछ कपड़े सूखे हैं और थोड़ी सी बारिश थमी। ये देखिए दोपहर का टाइम है, करीब एक डेढ़ बज रहे हैं, उस समय मैं कपड़े फैलाई हूँ। हल्की सी थोड़ी हवा बस चल रही है, बारिश थोड़ी थमी है, तो देख के बिल्कुल नहीं लग रहा है कि वो मतलब दोपहर का टाइम है। और ये देखिए यहाँ पे टमाटर मेरे गल रहे हैं, बस थोड़ा सा इसको थोड़ी देर और ढक दूँगी, जब एकदम अच्छे से गल जाएंगे फिर उसमें मैं पानी डाल दूँगी, जितना भी पानी डालना है, और उसके बाद ये चटनी बन जाएगी। क्योंकि इनको फ्राई चटनी ही पसंद है, जो अपन मिक्सी मिक्सी में पीसते हैं ना तो वो चटनी उनको उतनी पसंद नहीं है। तो ये देखिए पानी में उतने डालूँगी जितनी मेरे को ग्रेवी जितनी थिक चाहिए, बहुत पतली भी नहीं और बहुत कम भी नहीं। गैस गैस के फ्लेम में तेज़ में कर दी हूँ और अब इसको अच्छे से बॉईल होने दूँगी। ये देखिए बॉईल हो गई है, इतनी ही चाहिए थिक हमको। और हरा धनिया कट करके रखी थी वो भी इसमें डाल दी और हमारी टमाटर की चटनी जो है वो बन के तैयार हो गई है। देखिए कलर वगैरह अच्छा लग रहा है, बहुत टेस्टी भी बनी थी। इतनी ही मतलब गाढ़ी चाहिए, ज़्यादा पतली भी नहीं। और अब मैं गैस को बंद कर दूँगी। ये देखिए गैस बंद कर दी, अब इसको रख दूँगी ढक के। और अब मैं इधर पे तवा चढ़ाई हूँ रोटी के लिए, फिर मैं बोली नहीं पहले पकौड़े कर लेती हूँ। तो ये देखिए उसके भजिए निकालती जा रही हूँ, टिश्यू पेपर में निकाल रही हूँ ताकि जो भी एक्स्ट्रा तेल वगैरह हो तो वो एब्जॉर्ब कर ले। आप लोग बताइएगा किस तरह से आप लोग आलू के पकौड़े बनाते हैं, क्योंकि कई लोग कट करके बनाते हैं और मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ। बहुत अच्छे बने थे, क्योंकि बेसन थोड़ी देर फूल भी गया था अच्छे से, करीब आधा घंटा करीब बेसन फूल गया था। और फटाफट अपना बनाई हूँ, उधर रोटी बनाई हूँ। और इसका ना थोड़ा सा घोल बच गया था बेसन का, तो उसका मैं चीला बना ली थी। ये देखिए ये चीला बना ली थी और पकौड़े और चटनी। तो <laughs> ये बना ली थी तो ये थाली मेरी निकल गई। रोटी मैं अपनी थाली में डाली, ये मिर्ची है। इनको मैं दे दी थी, ये खा के चले गए थे। उसके बाद फिर मैं अपने लिए निकाली लास्ट में ये चीला बना के और ये रोटी, ये देखिए रोटी रखी है। तो बस मेरा भी अभी लंच हो जाएगा। बस यही हम लोग का लंच, जो कि मौसम बहुत ठंडा है और कपड़े वगैरह सूख नहीं रहे थे। तो बस इसके बाद फिर मैं देखिए क्या करती हूँ मैं भी। आप लोग भी आइए और आप लोग आप ही आके चीला, रोटी और मिर्ची के पकौड़े, आलू के पकौड़े, ये सब खा लीजिए। और फिर ये है, ये नवरात्र के एक दिन पहले का है। मेरा बेटा थोड़ा बाहर जा रहा था किसी काम से, तो हम लोग स्टेशन छोड़ने आए थे। तो बस वही मैं थोड़ा सा उसकी, उसके क्लिप ले ली। उसको ऐसा पसंद नहीं है वीडियो वगैरह बना, लेकिन मैं धीरे से थोड़ा सा ले ली थी, उसको पता नहीं चला। जब पता चला तो वीडियो बंद करा दिया था। और फिर ये है आ, कल की, मतलब नवरात्र में ये शायद तीसरा दिन है। हाँ, कल तीसरा दिन था, आज चौथा दिन है। तो यहाँ पे शीतला मंदिर है, कल्याणी मंदिर, तो वहाँ पे चैत्र नवरात्र महापर्व लिखना, वहाँ पे डेली कुछ ना कुछ फंक्शन होता है। तो ये छत्तीसगढ़ का मतलब कल्चरल प्रोग्राम चल रहा था, तो वो देख रहे थे।
प्रणाम राजा। सुनाओ महाराज, आज तो बड़ी प्रसन्न दिख रहे हो, इस प्रसन्नता का कारण क्या है? कहते मंत्रियों, जाओ जाकर गांव गांव नगर नगर में राम राज्य के निमंत्रण दे दो, गली खोर चौक चौराहा में तोरण पताका लगाकर सजा दो। और सुनो, राज तिलक के समय जितना भी पूजा की सामग्री लगते पूरा सामान तैयारी करके रखेगा, क्योंकि कल ही राम का राज तिलक होना है। महाराज, काली राम के राज तिलक होई। हाँ मंत्रियों, अब कल से।
और हाँ, इसमें जो भी डांस कर रहे हैं तो इसमें जो लड़कियाँ बनी हैं वो भी लड़के ही हैं, मतलब लड़कियाँ नहीं हैं, लड़के ही हैं, लड़की भी बने हैं और लड़के तो हैं ही। बहुत अच्छा प्रोग्राम था, मतलब छत्तीसगढ़ का था, कल्चरल प्रोग्राम है, छत्तीसगढ़ के ही भाषा में। आप लोग थोड़ा सा एंजॉय करिए, सुनिए। तो मेरे को अच्छा लगा, इसलिए मैं बोली आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे गरुड़ भी आ गया है और सरस्वती जी खड़ी हैं, मंथरा आती है, मतलब यही सब कुछ प्रसंग चल रहा था, रामायण का ही कोई प्रसंग चल रहा था। तो देखने में थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। हम लोग ज़्यादा देर नहीं रुके, दस पंद्रह मिनट रुके, तो जितना मैं थोड़ा सा मेरी चलिए थोड़ा सा वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, थोड़ा अच्छा लग रहा था इसलिए मैंने शेयर किया, आप लोग भी देखिए। ये देखिए अब मंथरा आ गई है।
तो माता सरस्वती की नजर काके ऊपर पड़ी श्री राम। महारानी के एक एक झंडासी का नाम मंथरा, आज माता सरस्वती वही मंत्र के मति ला भ्रमित करे थे, ओकर बुद्धि में सारा अवगुण ला कूट कूट के भर देते।
वो सरस्वती आई हैं।
कह लगा श्री राम।
उसके बाद ये दूसरे दिन की क्लिप है। मैं, मैं मॉर्निंग में पूजा वगैरह सब कर ली हूँ और उसके बाद मैं फिर आप लोगों से मिल रही हूँ, चूँकि मेरा व्रत स्टार्ट है इसलिए। ये देखिए माता रानी की पूरी पूजा करके, मैं कलश नहीं जलाती हूँ लेकिन बड़ा दिया मैं जला देती हूँ, ज़्यादा तेल डाल के तो शाम रात तक ना जलता रहता है, अखंड ज्योत में नहीं जलाती हूँ। जय माता रानी, सबकी मनोकामना पूरी करना। और एक अलग ही उत्साह रहता है, एक अलग ही रौनक रहती है नवरात्र में। देखिए कल मैं जब वहाँ से आई हूँ तो काफ़ी देर हो गई थी, नवरात्र का जो मैं आपको वहाँ का फंक्शन दिखा रही थी तो काफ़ी देर हो गई थी, तो मैं वीडियो का एंड नहीं कर पाई थी। ये नेक्स्ट डे है और अभी व्रत चल रहे हैं नवरात्रि के, आप सभी लोगों के व्रत चल रहे होंगे, आप सभी लोगों को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मैं नवरात्रि का आज ही वीडियो आ रहा है, मैं बहुत दिन से वीडियो नहीं बना पा रही हूँ, वही हो जाता है ना, व्रत है तो काम भी हो जाता है, फिर व्रत का बनाना, व्रत का करना, तो ये सब इस कारण मैं वीडियो बिल्कुल भी नहीं बना पा रही थी। मैं बोली कि चलिए कम से कम वीडियो का एंड कर देती हूँ। तो आज जो है मैं पूजा वूजा सब करके आ गई हूँ और उसके बाद फिर मैं बोली कि अभी फलाहार वगैरह कुछ नहीं करी हूँ, मैं बोली पहले वीडियो का एंड कर देती हूँ। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हुई तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा, शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स में। और जो लोग भी मेरे चैनल पर आज नए आए हैं या जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस करिए जिससे कि नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो फिर चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।